नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health tec पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आई I T hundred capsule के बारे में। इस कैप्सूल का क्या काम है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, फ्रेंड्स पूरी जानकारी देंगे, कृपया वीडियो को पूरी देखें। तो friends, I I T hundred capsule जिसके मार्केट प्राइस की बात करें तो अट्ठावन रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और ये मैमकॉन लाइफ साइंस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये बहुत ही बेहतर प्रोडक्ट है। इसके कंटेंट की बात करें तो फ्रेंड्स, इसमें इट्राकोनाजोल सौ एम जी होता है। तो आइए जानते हैं इस कैप्सूल के बारे में पूरी जानकारी। इससे पहले फ्रेंड्स बता दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं I I T hundred capsule के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि इसका कंटेंट इट्राकोनाजोल है तो यह एक एंटी फंगल समूह की दवा है जो कि फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने में मदद करती है। फंगल इन्फेक्शन फ्रेंड्स, जैसे कि नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन, बालों में फंगल इन्फेक्शन, गुप्तांगों में फंगल इन्फेक्शन या शरीर में कहीं भी फंगल इन्फेक्शन हो, आँखों में फंगल इन्फेक्शन, ringworm, दांत खाज Khujli, फ्रेंड्स इन सबको ठीक करने के लिए ये बहुत ही बेहतर कैप्सूल है। तो फ्रेंड्स, फंगल इन्फेक्शन जैसे कि दांत खाज Khujli अगर ठीक नहीं हो रहा हो या ठीक होके फिर दोबारा हो जा रहा हो, जिससे लोग परेशान हो जाते हैं, तो इस दवा के सेवन से दांत खाज Khujli और फंगल इन्फेक्शन जैसे समस्या जड़ से समाप्त हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल के सेवन विधि के बारे में। तो इस कैप्सूल को डेली एक गोली लेना होता है खाना खाने के बाद या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। तो फ्रेंड्स, इसका जो कंटेंट है इट्राकोनाजोल, ये इसकी बहुत सी कैप्सूल मार्केट में उपलब्ध हैं, जैसे कि कैंडीफोर्स या अन्य भी बहुत सी कैप्सूल आती हैं। तो जो भी आपको मिले वो आप ले सकते हैं। और आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं इस कैप्सूल के side effects के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस कैप्सूल के जो side effects हैं वो जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, सर दर्द, मतली, पेट में दर्द, पेट में गैस बनना, त्वचा में Khujli होना, शरीर पर लाल चकत्ते निकलना, आलस, मुंह सूखना, ये सब इसके side effects हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर इस कैप्सूल को खाने के बाद ऐसी कोई समस्या होती हो तो इसका सेवन बंद करके अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी I I T hundred capsule के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।